Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ज़ीरोडॉल एसपी टैबलेट के बारे में। तो एसपी का मतलब क्या होगा वो भी मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। साथ ही जानेंगे कि ये टैबलेट के यूज़ क्या है, उसका Dose क्या रहेगा, Side effects क्या होगी और वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस के डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में और जानेंगे कि ज़ीरोडॉल एसपी टैबलेट का कंटेंट क्या है और कैसे आप उसका सही उपयोग कर सकते हैं और स्पेशली ये भी जानेंगे कि ये एसपी का मतलब क्या होता है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। जैसे आज हम यहाँ पे ज़ीरोडॉल एसपी के बारे में सीखेंगे, ऐसे ही सीखे बहुत सारी अलग अलग दवाइयों के बारे में, उनके Dose के बारे में, कौन सी दवा यूज़ होती है, उसके dose, side effect, warning, contraindication, affordable price, यानी कि सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ में एक साल तक। तो अभी ये ऑफर का आप बेनिफिट लीजिए और हमारा मेडिसिन कोर्स एक्सेस करें PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए nine zero one six three one two zero two zero number पे ज़रूर से कॉल या व्हाट्सएप करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। तो ये चैनल हमने स्पेशली आपके लिए मनोरंजन के पर्पज़ से बनाया है, तो इसे भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। अब जानिए ज़ीरोडॉल एसपी टैबलेट के बारे में। तो ये तीन मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है, एक है ACECLOFENAC, सेकंड है PARACETAMOL और तीसरा SERRATIOPEPTIDASE। और इसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो आईपीसीए लेबोरेटरीज जो है वो ज़ीरोडॉल एसपी टैबलेट के जो है वो मैन्युफैक्चर है। तो अब जानते हैं डिटेल में ये टैबलेट के कंटेंट और उसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो पहला इंग्रेडिएंट जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है ACECLOFENAC की जो सौ मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर जो है वो प्रेजेंट है। और ये टैबलेट जो है वो फिल्म कोटेड टैबलेट रहती है। तो आपके लिए एडवाइस ये रहेगी कि जब भी ये टैबलेट आप खाते हैं तो उसको तोड़े नहीं, because कुछ लोगों को आदत होती है कि टैबलेट को हाफ करके खाते हैं, उसका जो है वो उसको कट करते हैं और हाफ करके या फिर उसका वन फोर्थ पोर्शन लेते हैं। तो ऐसा नहीं करना है, बिना तोड़े ही ये टैबलेट को जो है वो खानी है। तो ACECLOFENAC जो है वो एक पॉपुलर पेन किलर है, दर्द निवारक के तौर पे काम करता है, एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी है उसके पास। PARACETAMOL जो है वो फीवर कम करेगा कि जो थ्री ट्वेंटी फाइव मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। कि यहाँ पे आप देखो PARACETAMOL आईपी स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग टू थ्री ट्वेंटी फाइव milligram जितना ऐड किया हुआ है। और तीसरा एक यूनिक इंग्रेडिएंट है जिसका नाम है SERRATIOPEPTIDASE, की जो एक प्रोटीन एंजाइम है कि जिसके पास एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है।
तो ये मेडिकेशन तीन ऐसी दवाइयों का कॉम्बिनेशन बन जाएगा कि जो आपके शरीर के अंदर रहा फीवर कम करती है, दर्द कम करती है और सूजन यानी कि इन्फ्लामेशन को कम करती है। और PARACETAMOL 325 है तो SERRATIOPEPTIDASE 15 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर जो है वो ऐड किया गया है। और कलर ऐड किया गया है इसके अंदर फेरिक ऑक्साइड रेड जो है वो कलर ऐड किया गया है और साथ और टिटेनियम डाइऑक्साइड भी इसके अंदर है। एक डायरेक्शन ये है कि आपको ये जो टैबलेट जो है वो बच्चों से दूर रखनी है, लाइट एंड मॉइस्चर से भी उसको प्रिवेंट करना है। इसीलिए आप देखो कि कंपनी ने जो उसका पैकिंग बना है वो भी इस तरह से बना है कि उसके ऊपर मॉइस्चर की असर ना हो और टैबलेट के ऊपर कोटिंग भी किया गया है कि जिससे आप उसको मॉइस्चर से प्रिवेंट कर सके, लाइट से प्रिवेंट कर सकें। तो कैसे ये दवाई काम करेगी, तो उसके पास जो एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी है, एंटीपायरेटिक है, एंटी इन्फ्लेमेटरी और पेन किलर प्रॉपर्टी है, तो ये क्या करती है कि जो ये सभी जो प्रॉब्लम है, जैसे कि दर्द का जो प्रॉब्लम है, फीवर का जो प्रॉब्लम है और इन्फ्लेमेशन, तो वो प्रॉब्लम के लिए कुछ ऐसे केमिकल्स रिलीज होते हैं जैसे कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स, तो वो केमिकल की इफेक्ट को ब्लॉक करके ये मेडिकेशन जो है वो काम करता है कि जिसके कारण क्या होता है कि वो जो पेन के जो मेडिएटर्स कम हो जाते हैं, फीवर के मेडिएटर्स कम हो जाते हैं, सूजन के केमिकल्स कम हो जाते हैं, तो ये दवाई लेने के बाद ऑटोमेटिकली आपके शरीर के अंदर रहा बुखार, दर्द और सूजन जो है वो कम हो जाती है। तो यहाँ पे अब आप समझिए कि इसके पीछे एसपी लिखा है, तो एसपी का मतलब क्या है? तो Zerodol जो है वो ये कंपनी का ब्रांड नेम है और सालों से ये कंपनी Zerodol के नाम से एक दवाई बेच रही है जिसका नाम है ACECLOFENAC. तो यहाँ पे आप देखो कि ये टैबलेट के अंदर ACECLOFENAC तो ऑलरेडी प्रेजेंट है, बट साथ में दो और इंग्रेडिएंट उसके अंदर ऐड कई कर दिए गए हैं। तो एक है SERRATIOPEPTIDASE, तो SERRATIOPEPTIDASE का एस जो है वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि एस फॉर हो गया SERRATIOPEPTIDASE, और एक और इंग्रेडिएंट है पी फॉर PARACETAMOL. तो इस तरह से कंपनी ने उसका जो नया वर्जन बनाया है उसको नया ब्रांड नेम दिया है कि Zerodol तो उनका फेमस ही था ACECLOFENAC के नाम से, तो Zerodol के पीछे एसपी लगा दिया, मतलब कि SERRATIOPEPTIDASE एंड PARACETAMOL. उसी तरह से आप देखो तो Zerodol पी भी आता है कि जिसके अंदर सिर्फ पी फॉर PARACETAMOL है और Zerodol मतलब ACECLOFENAC तो रहेगा ही हंड्रेड एम जी। तो इस तरह से Zerodol की तीन अलग अलग वर्जन अवेलेबल है। एक प्लेन Zerodol अवेलेबल है, यहाँ पे आप देखो। सेकंड है कि जिसके अंदर सिर्फ ACECLOFENAC है। सेकंड है विथ PARACETAMOL, और ये लेटेस्ट नया ज़ीरोडॉल एसपी के जिसके अंदर SERRATIOPEPTIDASE भी 15 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट है। और ये उसका पैकिंग आप देखो कि जो मॉइस्चर से प्रिवेंट करता है, लाइट से भी ये मेडिकेशन को प्रिवेंट करती है।
तो इसके डेली Dose के बारे में समझे तो डेली Dose क्या रहेगा कि अगर आपकी माइल्ड कंडीशन है, मॉडरेट कंडीशन है, तो उस कंडीशन में पेशेंट एक टैबलेट दिन में दो बार लेता है बारह घंटे के टाइम इंटरवल पे। और ऐसी कंडीशन है कि काफ़ी सीवियर कंडीशन है, काफ़ी ज़्यादा पेन है, बुखार है, सूजन है, तो एक टैबलेट दिन में तीन बार और हर आठ घंटे के टाइम इंटरवल पे। तो ध्यान ये रखना है कि अगर आप दिन में दो टैबलेट लेते हैं तो दो टैबलेट के बीच में ये एक टैबलेट और ये दूसरी टैबलेट, तो मिनिमम बारह घंटे का जो है वो टाइम इंटरवल रखें। और समझे कि तीन टैबलेट आप खाते हैं तो हर टैबलेट के बीच में आठ घंटे का जो है वो आप जो है वो फासला रखें कि जिससे कोई Side effects ज़्यादा सीवियर ना हो और कॉम्प्लिकेशंस ना हो। Use जान ले तो सभी तरह के दर्द में ये मेडिकेशन Use की जा सकती है। साथों साथ अगर आपको फीवर भी है, सूजन भी है शरीर में, और सभी प्रकार के दर्द को ये ट्रीट करेगा। जैसे कि आपको टूथ पेन हो रहा है और दांत में दर्द हो रहा है, आपके शरीर में जॉइंट पेन है या फिर बुखार है और आपके मसल्स पेन कर रहे हैं, और जॉइंट में मतलब कि जोड़ों में दर्द है, मसल में क्रैम्प से बोन फ्रैक्चर हुआ और उसके कारण शरीर में काफ़ी दर्द हो रहा है, तो उसको कम करेगा। सूजन कम करेगी आपके शरीर के अंदर, जैसे कि ऑस्टियोआर्थराइटिस के अंदर पेन भी है, सूजन भी है, तो उसको कम करेगा। रूमेटॉइड आर्थराइटिस, एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, तो ये सभी कंडीशंस के जहाँ पे एक प्राइमरी पेन है, सूजन है और बुखार है, तो उसको ट्रीट करेगा ज़ीरोडॉल एसपी टैबलेट। फिर short term pain, menstrual cramp, dental pain, knee joint का जो पेन होता है, तो सभी के लिए ये टैबलेट Use की जाती है। वीडियो के बीच में मैं आपको बता दूं कि हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके हमें ज़रूर सपोर्ट करें। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी, तो ये मेरी सेकंड चैनल है, उसको भी आप सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। अब ये मेडिकेशंस के कुछ Side effects समझते हैं। तो एक ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको जी घबरा सकता है या फिर आपको वॉमिटिंग हो सकती है, जिसको नोजिया वॉमिटिंग हम कहते हैं। एब्डोमिनल ब्लोटिंग मतलब कि पेट में गैस बनना, फिर दर्द होना, अपाचन जैसी कंडीशन की जो इंडाइजेशन हम कहते हैं, बर्निंग फीलिंग मतलब कि कई बार पेट में जलन जैसा आपको फील हो एसिडिटी के कारण, तो उस के दौरान ये मेडिकेशन के साथ कॉम्बिनेशन में कोई एक प्रोटॉन पंप इनहिबिटर कि कोई भी जो प्राजोल है, ओमीप्राजोल, रेबीप्राजोल या फिर कोई H two blocker like ranitidine, famotidine भी साथ में प्रिस्क्राइब की जाती है कि जिससे आपके ये साइड इफेक्ट अगर आपको होते हैं एसिडिटी रिलेटेड तो वो हम कम कर सकें। स्किन के ऊपर रिएक्शंस हो सकती है और लॉस ऑफ एपेटाइट के कारण आपकी भूख कम हो सकती है, एसिडिटी, कफ या फिर दस्त जैसे कुछ कॉमन Side effects हो सकते हैं। इसीलिए इसके साथ कॉम्बिनेशन में आपको ओमीप्राजोल, रेबीप्राजोल या फिर रेनिटिडिन, फेमोटिडिन जैसे टैबलेट दिए जाते हैं। ये दवाई के कुछ सीरियस Side effects देखें तो स्टमक में अल्सर मतलब कि पेट में अल्सर करवा सकती है, आपके हार्ट बीट इरेगुलर करवा सकती है, लीवर में प्रॉब्लम हो सकता है, किडनी खराब कर सकती है, ब्लड क्लोटिंग जो प्रोसेस है उसको डिस्टर्ब करा सकती है। इसीलिए और सावधानी बरत जा बरती जाती है कि जब आप ऐसे पेशेंट है कि आपको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, किडनी का भी प्रॉब्लम है और लीवर का भी प्रॉब्लम है, तो ऐसे लोगों को ये दवाई देने से पहले जो है वो प्रॉपर उनकी जांच की जाती है और अगर दूसरे सेफ मेडिकेशन अवेलेबल हो तो ये मेडिकेशन उनके लिए यूज़ नहीं की जाती। कौन सी कंडीशन में ज़ीरोडॉल एसपी यूज़ नहीं करनी है, तो अगर आपको एलर्जी है किसी भी non steroidal anti inflammatory drug की, जैसे कि आपको पायरेक्सिकम की एलर्जी हो जाती है, सेलेकॉक्सिब की एलर्जी हो जाती है, एस्पिरिन की एलर्जी है, ACECLOFENAC, PARACETAMOL या फिर डाइक्लोफेनिक की आपको एलर्जी है, तो ये दवाई ना खाएं। उसी तरह से आप हार्ट के पेशेंट है कि जिसको आइकेमिक हार्ट डिसीज कहा जाता है, तो हार्ट के पेशेंट भी ज़ीरोडॉल एसपी को ना खाएं। बाईपास सर्जरी आपने कराई है, ब्लड सर्कुलेशन का प्रॉब्लम है कि आपके आर्टरीज में ब्लॉकेज है, आपका ब्लड सर्कुलेशन शरीर में अच्छे से नहीं हो रहा है, आपको ऑलरेडी पेट में अल्सर है कि जिसको पेप्टिक अल्सर हम कहते हैं, लीवर या फिर किडनी रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है कि आपका लीवर भी अच्छे से काम नहीं कर रहा, ना ही किडनीज कर रही है। फिर बच्चों में ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें आप और प्रेगनेंसी के दौरान इसको लेना अवॉइड करें बिकॉज उसके अंदर SERRATIOPEPTIDASE और ACECLOFENAC भी है, तो अवॉइड करें। सिर्फ और सिर्फ प्लेन PARACETAMOL को यूज़ करें प्रेगनेंसी के दौरान। और अगर आपको ब्लीडिंग प्रॉब्लम है तो भी ये मेडिकेशन ना खाएं। फिर उसके ड्रग ड्रग इंटरेक्शन, मतलब कि ऐसी दवाई आप ले रहे हैं, लाइक आप एस्पिरिन खा रहे हैं और उसके साथ ज़ीरोडॉल एसपी भी खाएंगे तो आपको कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे मेडिकेशन है कि जिसके साथ ये दवाई इंटरेक्शन करती है। तो अगर आप आइबुप्रोफेन खाते हैं तो ज़ीरोडॉल एसपी यूज़ ना करें। Cyclosporine, tacrolimus, lithium, digoxin, warfarin, methotrexate, magnesium hydroxide, ketoconazole, miconazole, fluconazole, voriconazole, amiodarone, sulfinpyrazone है, मेटोक्लोप्रामाइड, डोमपेरिडोन, कोलेस्टायरामाइन है, imatinib, chloramphenicol, mifepristone, anti diabetic drugs और एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स आप समझो कि खा रहे हैं तो उसके साथ कभी भी ज़ीरोडॉल एसपी का कॉम्बिनेशन आप ना बनाएं। तो जैसे अभी सीखा हमने, ऐसे ही डिटेल में सीख के किसी भी दवाई के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर के दवाई का आप बेसिक यूज़ पहले सीखे, फिर उसका Dose सीखे अच्छे से, उनके Side effects सीखे, Warnings, कॉन्ट्राइंडिकेशन, वो भी एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। जैसे अभी सीखा सरल भाषा में, ऐसे ही डिटेल में सीखे PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ऐप डाउनलोड करने के लिए और कोर्स की डिटेल जानकारी के लिए हमें अभी व्हाट्सएप करें nine zero one six three one और टू ज़ीरो टू ज़ीरो नंबर पे। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और फिर से मैं आपको बता दूं, हमारे जो सेकंड चैनल है उसको सब्सक्राइब करके ज़रूर सपोर्ट करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.